BJP sena के नाम पर सियासत से बाज आने को तैयार नहीं है। चुनाव आयोग सख्त हिदायत दे चुका है, विपक्ष हल्ला मचा चुका है, लेकिन बावजूद इसके नेता sena का ही राग अलाप रहे हैं। पीएम मोदी और BJP अध्यक्ष तो छोड़िए, अब तो दिल्ली में BJP के सितारे चमकाने मैदान में उतरे गायक hansraj hans ने भी यही राग अलापना शुरू कर दिया है, जिस पर दिल्ली की राजनीति गर्मा गई है। इस चुनाव में कई मुद्दे गूंजे, लेकिन सबसे ज्यादा नेताओं की जुबान पर राष्ट्रवाद का मुद्दा चढ़ा हुआ है। BJP के नेता तो राष्ट्रवाद के नाम पर राजनीति को ऐसी धार दे रहे हैं कि इसके अलावा कोई मुद्दा ही ना हो। कभी भी राज्य में BJP नेताओं का बयान सुन लीजिए, हर किसी की जुबान पर केवल sena और सर्जिकल स्ट्राइक का ही नाम है। अब यही धुन BJP के नए नए साथी बने hansraj hans ने भी बजानी शुरू कर दी है। उत्तर पश्चिमी दिल्ली सुरक्षित सीट से चुनाव लड़ रहे मशहूर पंजाबी सिंगर hansraj hans ने चुनावी सभा को संबोधित करते हुए sena के नाम पर जनता को साधने की कोशिश की। उन्होंने विंग कमांडर अभिनंदन का जिक्र करते हुए कहा कि हम सोचते थे कि पहले जैसे खत खतूत होंगे और देरी हो जाएगी, ये ना हो सरबजीत जैसे उनको भी फांसी लगा दे। बहुत पापी और बेईमान मुल्क है पाकिस्तान। पीएम मोदी की तारीफ करते हुए उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी ने विश्व में घूमकर जो कूटनीतिक संबंध बनाए थे, उससे विंग कमांडर अभिनंदन को पाकिस्तान से वापस लाने में मदद मिली। विदेश नीति, डिप्लोमेटिक पॉलिसी, हिडन पॉलिसी जो हमारे बब्बर शेर ने बनाई थी, इसलिए सारे देश अमेरिका, कनाडा, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, यहाँ तक कि अरब देश ने भी पाकिस्तान को कहा, ए पाकिस्तान के वजीर आजम, अब हिंदुस्तान की धरती पर बब्बर शेर का राज हो गया है, जिसका नाम मोदी है, इसलिए अभिनंदन को जल्द आजाद कर दो, नहीं तो तेरा नाम और निशान नक्शे से मिट जाएगा। hansraj hans BJP के सितारे को बुलंद करने के लिए चुनावी मैदान में उतरे थे, लेकिन उन्होंने sena पर सियासत कर पार्टी के लिए नई मुश्किल खड़ी कर दी है। उनके इस बयान को लेकर कांग्रेस और आप ने जोरदार हमला बोला है। जहां कांग्रेस ने BJP पर चुनावी फायदे के लिए sena के इस्तेमाल का आरोप लगाया, तो वहीं आम आदमी पार्टी ने भी उनके सुर में सुर मिलाए। लेकिन इस राजनीति से इतर सवाल उठता है कि आखिर sena पर सियासत कब तक? DB Live की रिपोर्ट।